सन 2021 देखें, साते ही प्रदेश मा दीजिटल संबाद र कंकलेव का रूप मा कारेकरम आयोजना गवार दाई दीजिटल रूपांतों को अभियान मा क्रियाशिल संस्ता ICT Foundation लाई सुचना र प्रभिदी छेत्र मा खेलनू भायको भुमिका को लागी मा विशेश रूपले दन्नेबाद बनना चाहांचू र शुब कामना पनी बेख्ट गरना चाहांचू सुचना प्रभिदी का छेत्र मा भायको अन्बेशन ले आर्थिक, सामाजिक, सास्कृतिक सभे छेत्र मा अभूत पुर्व परिवर्तन ले आयको छा बननी कुरा आनि सभे ले महसूस गारेगा छेत्र मानर्थ समाज पदिवर्तन को गती निके तिब्र भायको छा पचल्य समय मां कृत्रिम बहुत दिक्ता यह आई सम्म को भीकास ले एका तिरा मानर्थ समाज ले आज सम्म प्राप्त गरना नसके को कईयों अपसर शहज अबस्ता सेजना भायको छा बने और को तरफाई एसले स्रम र उत्पादन संबर्ण को इस्थाफित माननेता लाई नाई चुनोती दिलाई डीजिटल बर्गिये समाज नया बर्गिये समाज को सिर्जना पनी गरी रायको छा तेशेले राष्टा को सम्मरिद्धी समाज को रुपांत्रन एकोसिस्टम बेवस्टापन ले मत्यपोन भूमिका नेरवाग वर्धा चा यो संगाई शुचना र प्रभितिको भिकास ले ज्यान र सुचना मां सिमित बर्ग समुआले पंच कायम रहेको नियती र अबस्तालाई समेत परिवर्तन गर्दाई हरे नागरिकले सहजई आपन आपुलाई मुखरित गर्नसक ने सामहिक चियतना संबहात गर्नसक ने र परिवर्तन का पच्छे मां ज्यान र सुचना लाई अत्यंते सहल्ता प्रुवक संप्रेशन गर्नसक ने सकारात्मक अबस्ता से जना भायको छा तरह सुचना र प्रविदी लाई हामरो सामाजिक राजनेक तेक आठिक रुपांतर मा कसरी उपए गर्षंग र शुचना प्रविदी का छेत्र मा अनवेशन प्रविदीक विकास अथेसको उपभोग का विकास भायको डिजीटल दिभायक लाई कसरी सम्बधन गर्षंग बनने अयली को मुख्यी प्रस्णा हो. सुचना प्रभिधी माती आम मानिस को पपुँच भै मात्रे इस्वाद प्राप्त हुने लाब मान जनता को पँच सुनिसचित हुना सकते साुच सुचना प्रभिधी छेतर का इने अप्सर रत्चुनोति को गंबिर्ताला आत्मसाथ गर रही नेपल सरकार ले सुचना तता संचार प्रविदी लाई सामाजिक न्याय सुचासन रा आर्थिक संब्रिदी हाचिल गरने मुख्य छेत्र को रुप मां अंगी कार गरे को छा मैं ले एस बर्षा को नितिकारक में रा बजेट निर्मान को संदर मा अगरिकल्टर लाई बेस रा आईटी लाई लीडिंग रोल दिये रा माप्त्राई हामीले विकास लाई गटी दिना सक्षों बंदय आयको थी आर्थिक बर्षा 81 को बजेट मार पर सुचनार प्रविदी लाई मुख्य प्राथ्मिक छेत्र मा का रुप मा लिदै डिजिटल एकोनोमी स्टाट अप र इन्नोभेशन को प्रबर्दन मा लाखों को संख्या मा रोजगारी स्रिजना डिजिटल गबर्नेंस को सुधार मार देश रुपा अंत्रान को लगशे अगी सारी एको छार नेपाल ला शुचनार प्रविदी को अपका रुप मा विकास गरनो शुचना प्रविदी दसक को गोशना सहित दस बर्षमा रू 30 खरब को निरियात गरने र 5 लाख प्रतेक्षे र दस लाख अप्रतेक्षे दान गरिये को छार तेसे गरी सुचना प्रविदी लाई अर्षतंत्रा को संभाग छेत्र को रुप मा इस्ताफिद गरने सुचना प्रविदी का नभिन्तम प्रविदी अबलमन गरनो कानुनी आधार प्यार गरने कृत्रिम बाव दिक्ता को विकास प्रवर्दन र नियमन को नितिकत व्यवस्ता तरथा सेंट्रल बेंक डिजिटल करेंशी को संभावनार अभिकास लगाया चा विशेलाई राज्यले नितिक कारकमड बजेत मार्फत अगी सारे को छार मला लागते ये सबय कुरायारू बदली को परिष्थिति अनुकुल छन। सुचुना प्रविदी छेत्रमान नितिकत इस्ताइतो सहित उच्च गतिको भरपर्द और किफायती इंटरनेट सेबा डाटा सुरच्या बवधिक सम्पति सम्रचन प्रदान गरने डिजिटल नेपाल फ्रेमवर्क परिमार्जन गरी शोको कार्णोयन र अनुगमन गरना संस् काथमान उपत्यकार भुटोल मा उपलब्द सरकारी तथा निजी भवन समेत उपयोगरी उच्च गतिको इंटरनेट विद्धूत सुरच्या लगायत का पुरभादार सहित सुचना प्रविदी पार्क संचालन को काम अगाडी बड़ाई दैशा इस्तो पार्क मा तीन बश स्टापना गर्ने लगायत का महत्वपून कारेकम हरु पनी एस बर्च को बजेत मा सम्मेटिये का जुँ तिस्ताई साधुनिक स्यवाप प्रभाहा मा मेरु दन्न का रूपमा रायका डिजीटल प्रनाली हरु सरकार आफईले निर्मान गर्ने स्वोधेश मा उत्पादित स अरपर्द बनाऊने सुचना प्रभिदी विशेमा इसनातक रष्णातक अत्तर तहमा अध्यन गरी रहका युवाहरु लाई सुचना प्रभिदी संबद्ध उद्धोग मा इंटोर्न गर्ने व्यवस्ता गरिये गोठा गतवर्स एक आरेकम मा है मैले सुचना प्रभिदी विदेग स्टाट अप निती साइवर सुरच्छा लगायत का छेत्र मा नितीगत सुधार गरी ने गोष्णा गरेको थिये यो अबदिमाग क्भिदी विदेग तर्जुमा गरी व्यवस्तापिका सम्षर्द मा दर्ता ग वरनें सायरी अगारी बडी सके गोठा तेशे गरी सामाजिक संजाल को व्यवस्तापनको संदर मा समयत ब्यगलैव लिदेग को तईयारी भाई लाए कोठा स्टार्ट अप का लागी उल्लेख्य बजेट को गोचना पनी भई नहीं सके गोचर उत्पादन उत्पादको तो विव्दिर रोजगारी सुरिजना का छेत्रमा सरकार ले गोरे को निरंतर प्रेयाश्र पहल कादेमिका कारण देश बित्र क्रमास भरोसार विश्वास को बातावन बंदेगायकोच सुचना प्रविदी को छेत्रमा सरकार को तरफबाटा आकर्षक रोजगारी को वेवस्तार अफसर रुष्चिरिजना गर्ना आमेले निकै ठुलो पहल गरीपनी रहे काथ्यों स्टाट अप निती तरदुमा साथे स्टाट अप एर इन्नोबेशन लाई प्रवर्दन गर्ना इतियाक्स में पहलो पठक एक अरब को कोश बनाएर साथे प्रदेश मां इनकुबेशन स्वाइट का कारेकम भरू पनी सरकार ले ल्याई चते गोचा गतवर्षको एक कारेकम मां डिजिटल गवर्नेंस ला शुधार गर्देश पारदर्शिता जबाप्ते इता संगय सुशासन को लागी पनी डिजिटल प्रविदी को प्रियोग गर्नु परनी कुटालाई समयर माईले विशे जोड दियेको शायर इहारलाई समरन्नाई होला यह आधारमा नागरिकली प्राप्तगर्ने स्यवा हरू यह उतेई प्लेतफर्म बाक प्राप्तगर्न नागरिक स्यवा क्यंद्र डाता एक्स्चेंज प्लेटफर्म र ई-गबर्नेंस ब्लूप्रिंट तयार गुदई छो साजनिक स्यवा प्रदायक निका का डिजिटल प्रणाली को प्राविदिक परिश्चेन को काम नियमित भाईरायको छर यसलाई निरनतर्ता दीने छो सबय नागरिक मा प्रविदिको सहज पहुँच बिस्तार गरी स्वाष्ट, कृष्ची, सिच्छा, लगात्या स्यवा प्रभा का छट्रलाई गुणस्तरिय र पहुच योग की बनावना जरुरी छो सुचनार प्रविदिका सबय पहल हरुलाई समन्य र सहजी करन गरन प्रदानमंत्री कारले में आईती मासा का बिस्तार गरीएगोच पचिल्लो समय हामिका योटा अत्यनते नकारात्मक भास्टे इस्ताफिदगारन कोशित हुदाई पनी आयगोच देश बन्दाई न यो देश मा केई पनी हुदाई न यही बास्टे का कारण पनी युबा बाउदिक्र प्राभिदिक जनसक्ति बिजेश पलायन हुने प्रक अधिक्र पनी शंग्संग इस्ताफित भायगोचे मा सबय युबा रा आईटी चेत्र का उद्धमी हर लाइ प्रभिदी मार्फट अर्शतंत्र को भिकार रा रोजगारी स्रिदना का निम्ति सरकार्ल्य अगारी बढ़ायका का कारें हुरु प्रभावकारी तुल्याउँन प्रभिदी को प्रभिदी को प्रयोग मारफट आर्शिक सामाजी रूपांतरां मा सहकारे का निम्ति अफिल ग़दाचु नेपाल मा संबब छा हामी नेपाल बनाउना सक्षा वन्ने आप्तम विश्वास को साथ अगारी बनापनी मा विश्यश रुबले अपिल ग़दाँ हामीने डिजिटल गवर्नेंस ला सुधार ग़दे भष्टाचार मुक्त समाज नेर्मान ग़दाँ छा इसलिए भष्टाचार नियंतन रसुषासं को प्रत्याबोती सेवा प्रहभा मा सरल्ता र सहल्ता अंतर सरकारी समन्न में सुधार चालू खर्चमा कटवती र पुझी प्रहा आईटी उद्धमी र भिक्यार ला आग्राव गर्न चाहन कि अईले को समय निराशा बानने समय वहिना बरु आमरा स्वामु सिर्जना भाय का अफसर हर को अधिकतम उपयोग गर्दे संप्रिद नेपाल नेर्मान मा हाथे मालो गर्नु हो सरकार यहुटा मिशन मा अ अधिकतम नेपाल सरकार तमारो सबय लाई हार दिक धन्नेबाद बनना चाहन चाहन अंते मा आजेगो डिजिटल नेपाल पन्कलेप अभिसको आजना गर्नु भायको मा आजेगो प्रती फेरी एक्षोटी धन्नेबाद बनना चाहन चाहन चुँ आईसीटी फांडेशन अधिकतम चाहन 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 चा